वहीं जैपुर से बड़ी खबर आ रही है जोहाँ पर परिटन विभाग से जुड़ी ये खबर है राइजिंग राजिस्थान से पहले आएगी राजिस्थान फिल्म पॉलिसी फिल्म निर्माताओं को परिटन विभाग से ये सौगात मिलने वाली है मार्ट 2025 में आयोजित होगा आइफा आवार्ड और ऐसे में दिसम्बर में राइजिंग राजिस्थान का भी आयोजन होना है तो लोकल आर्टिस्ट के डिमांड को पूरी करने की कोशिश रहेगी और एक फिल्म पॉलिसी का निर्माण या पर किया जाएगा तो फिल्म इंडस्ट्री का जैपुर में आना और एक सशक्त फिल्म पॉलिसी बनाया जाना अपने आप में यहां के जो लोकल आर्टिस्ट हैं उनके लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी देने वाला होगा हमारे सहयोगी प्रमोट जुड़ गए इस खबर पर प्रमोट अभी फिल्म पॉलिसी बनाने को लेकर मंधन हो रहा है किस तरह की फिल्म पॉलिसी बनाने जा रहा है परेटन विभाग क्या जानकारी मैं आपको बताना चाहूँगा राहिस्तान सरकार प्रेटन विभाग के दुआरा बहुत बड़ी सोगात मिलने वाली है राइजिंग राहिस्तान दिसमबर में आईजित होगा और आइफा वार्ड मार्च 2025 में आईजित होगा उससे पहले इस तरह के जो यह पॉलोसी है सोगात है यह मिलने वाली है फिल्म निर्मताओ को प्रेटन विभाग से यह सोगात मिलने वाली है और यह अपना पर बहुत बड़ी बात है इसको लेकर ये policy बनाई जाएगी और ये rising राजस्थान से पहले ये policy आएगी जी नंद्री बिल्कुल प्रमोद राजस्थान में जिस तरीके से आईफा आवार्ड आयोजित होने की चर्चा तेज है फिर राजस्थान को लेकर तैयारियां तेज है जो आने वाला वक्त है मुख्य तोर पर राजस्थानी जैपूर के लिए काफी जादा अच्छा रहने वाला है काफी विकास से भरा रहने वाला है ऐसा लगता है इन इविंट्स को देखकर हाँ बिल्कुल इसमें कोई अतिशोकित नहीं है कि जो इस समय जो काल चल रहा है प्रेटन विवाग राजस्थान सरकार के लिए बहुत ही गॉल्डन टाइम चल रहा है उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी और मुख्यमंत्री भजनलाज शर्मार लगातार इस तक के लिए योजनाए क्रियानवित लगातार कर रहे है और आईफावार दोहजार पचीस जैपूर गुलावी नगरी के अंदर होना अपने आप में बहुत बड़ी बात है इसको लेकर यहां पर रोजगार बढ़ेगा निवेशक जादस जादस निवेश कर पाएंगे और अपने बहुत बड़ी बात है राजिस्तान का इसके अंदर चैन हुआ है और काफी लोग यहां पर आएंगे और लोगों को काफी रोजगार मिल पाएगा जी चलिए शुक्रिया प्रमो तमाम जानकारियों के लिए तो इसना में परिटन विभाग जिस तरीके की प्लैनिंग राजदानी जैपुर और राजिस्तान के लिए कर रहा है फिल्म पॉलिसी का निर्मान किया जाएगा लोकल आर्टिस्ट के लिए अपॉर्जिनिटीज भढ़ेंगी और साथ में बॉलिवुट की एंट्री होना आइफा वार्ट के माध्यम से और साथ साथ राइधिंग राजिस्तान जो अपने आप में इन्वेस्टमेंट का महा इवेंट जैपुर में होने वाला है तो इन तमाम इवेंट्स और जो परिटन विभाग की प्लानिंग है उसे देखकर यही लग रहा है कि जो आने वाला वक्त है टूरिज्म के लिहाज से जैपुर के लिए काफी महतुपूर और काफी गोल्डन रहने वाला है